अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक होंगे। सुबह सुबह मैंने खाना बनाना शुरू कर दिया। मैं बना रही हूँ यहाँ पर चिकन और आलू मटर मिक्स करके जो है ना ये सब कुछ बना रही हूँ और थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी मैंने ली है क्योंकि ज़्यादा सालन जो है वो फिर ख़त्म नहीं होगा। तो इसलिए जो है मैं यहाँ पर सुबह सुबह ही खाना क्यों बना रही हूँ क्योंकि आज जो है ना अम्मी ने जाना है, रुई जो होती है ना मैंने अम्मी से कॉल की थी तो वो उन्होंने ना बातों बातों में ज़िक्र किया कि रुई मुझे बड़ी काम है, फ़ोन बंद करो, मैंने रुई के लिए भी जाना है। मतलब रूँ जो होती है ना जिसको कॉटन भी बोलते हैं, वो जहाँ पे फ़सलों में हम चूँकि गाँव में हैं तो फ़सलों में बहुत बीजते हैं ना उसको, तो फिर जब वो बनती है कॉटन रुई उसको बोलते हैं, तो वो जब बड़ी हो जाती है तो उसमें से रुई निकलती है, तो वो कलेक्ट करते हैं, इकट्ठी करते हैं। तो वो इकट्ठी करने के लिए उन्होंने जाना था, तो उनको जल्दी थी, कहते हैं फ़ोन बंद करो। तो मुझे भी ना मतलब फ़ोन जैसे मैंने बंद किया, मैंने कहा खाना ही तो बनाना है और सफाइयाँ वगैरह तो मैंने जो है ना कल शाम को ही की थी, मतलब सेकंड टाइम की थी, तो जो है इतना गंद ही नहीं है, तो आज सफाइयाँ रहने देती हूँ। और क्योंकि मैं और नानी अम्मा होते हैं और गंद किसने डालना था, थोड़ी थोड़ी धूल मट्टी आती है तो वापस आके अगर मूड हुआ ना, टाइम बचा तो कर लूँगी और मैं अम्मी के साथ जाऊँगी वहाँ पर और देखूँगी, क्योंकि मुझे याद है बचपन में जब छोटे होते थे ना तो उस वक्त जाते थे, लेकिन अब तो काफ़ी टाइम हो गया हम गए ही नहीं थे खेतों में। ए, मतलब खेतों में तो जाते रहते हैं, मतलब रुई के लिए ना, ना रुई देखी, काफ़ी टाइम बाद आज देखूँगी, तो मुझे इतना शौक़ हो रहा था। तो यहाँ पर मैं जल्दी जल्दी सुबह से कोशिश थी कि खाना वगैरह बनाऊँ और फिर जल्दी से चली जाऊँ। तो नानी अम्मा कह रहे थे कि तुम जब खेतों में जाओगी तो फिर तुम कहोगी कि मैं मुझे ख़ारिश हो रही है, क्योंकि <laughs> मैं जिस दिन नानी अम्मा के साथ उस साइड पे जाऊँ ना तो घास वगैरह के पास हो तो मैं कहती हूँ नानी अम्मा मुझे लगता है कीड़े लड़ रहे हैं, ख़ारिश हो जाती है टांगों पे और पैरों पे। तो मैं कह रही थी नहीं कुछ नहीं होगा, वहाँ मेरी अम्मी भी होंगी। तो <laughs> नानी अम्मा कहते हैं अच्छा ठीक है। तो नानी अम्मा कह रहे थे कि मैं भी जाऊँ, तो मैंने कहा <clears throat> नहीं आप घर में रुकें, तो क्योंकि कोई भी आ सकता है ना। तो वो कहते हैं हाँ ये भी सही है। तो वो मुझे कहते हैं तुम रुक जाओ मैं जाती हूँ, क्योंकि तुम्हें उन्हें पता है ना कि इसने वहाँ पे जाके ना बस फिरना टुरना ही है, इसने काम वगैरह कोई नहीं करवाना अम्मी के साथ, क्योंकि उनको तो मेरा पता है ना, <laughs> तो इसलिए। तो मैं कह रही थी कि नहीं मैं काम वगैरह भी करवाऊँगी अम्मी के साथ, जो है ना रुई वही इकट्ठी करनी है तो वही करवा दूँगी, तो चल आप लोगों को भी साथ लेके चलूँगी। तो इसलिए यहाँ पर जो है ना मैं जल्दी जल्दी से खाना बना रही हूँ और मेरा दिल था कि खाना वगैरह खा के ही ना फिर ही जाऊँ, क्योंकि नाश्ता जो है ना उसमें मैंने सिर्फ चाय और बिस्किट खा लिए थे। और नानी अम्मा के लिए मैंने सोचा कि खलारा ना डाल के चली जाऊँ, यहाँ पे जो है बर्तन गंदे हुए हैं ना खाना बनाते हुए, तो वो भी साथ ही साथ वाश कर लूँ। नानी अम्मा यहाँ पर रोटियाँ बना रही थी और मैं जो है ना बर्तन वाश कर रही हूँ साथ साथ खाना खा के फिर चलते हैं वहाँ पे। और मतलब बचपन में जब भी रुई चुनने जाते थे ना तो उतना मुझे याद है कि कीड़े होते थे और जो है ना मैं कहती थी उनको कि जुएँ हैं, तो मुझे बाद में पता चला था चला था कि वो जुएँ नहीं होती, वो होती हैं कोई कीड़ा होता है रुई में ना, तो वो डेंजरस नहीं होता, मतलब वो नहीं काटता, तो वो ऐसे ही होता था। तो मैं उस वक्त भी डर जाती थी। तो अब आज पता नहीं क्या होने वाला है, आज तो काफ़ी टाइम बाद जाने वाली हूँ ना, तो बड़ी एक्साइटेड हो रही हूँ मैं। और कामों की मैंने इतनी स्पीडें पकड़ी हुई है ना, नानी अम्मा कहती हैं ऐसे जैसे तुम में बहुत ज़्यादा एनर्जी आई हुई है, ऐसे तेज़ तेज़ काम कर रही हो, आराम से करो, कोई नहीं, सारा दिन अभी उधर ही है। तो मैं कह रही हूँ है सारा दिन, सारा दिन तो मैं नहीं रुकूंगी, मतलब ज़ाहिर घर भी आना है और फिर सेकंड टाइम तीन बजे से पहले आ जाना है, क्योंकि साढ़े तीन बजे स्टूडेंट आ जाते हैं। अब सर्दियों का टाइम है ना, तो स्टूडेंट थोड़ा लेट हो गए हैं, ज़ाहिर है स्कूल से ही छुट्टी लेट मिलती है, फिर घर आना खाना वगैरह खाते हुए ही उनको साढ़े तीन हो जाते हैं, तो उनको पास तो अब खेलने का भी टाइम नहीं है। तो यहाँ पर मैंने आज ना सूप वाला सालन रखा है, क्योंकि शोरबे वाला जो होता है ना उससे इजीली रोटी खाई जा सकती है। तो अब सालन मेरा डन हो गया, कंप्लीट हो गया। गरम मसाला डालती हूँ, धनिया डालती हूँ और फिर खाना वगैरह खाती हूँ। नानी अम्मा रोटियाँ जो है ना वो दूसरे जो होता है ना चूल्हा उस पर बना रहे थे, क्योंकि आज नानी अम्मा का मूड था कि जो आग वाला तव होता है ना चूल्हा, हैं हमारे साथ, हम जल्दी आ जाएंगे, इतनी देर में कौन सा कोई आएगा। तो वो कहते हैं नहीं तुम और मैं दोनों चली गई ना, तो मज़दूर का भी उन्होंने बोला हुआ है ना, उन्होंने कोई काम करवाना है तो किसी को बोला हुआ है, तो वो कह रहे थे कि अगर कोई मज़दूर आ गया तो फिर क्या करेंगे। तो मैंने कहा हाँ ये भी है, और मज़दूर आ गया तो मैं फिर दरवाज़ा ही नहीं खोलूँगी, क्योंकि नानी अम्मा घर नहीं होंगी तो मैं क्यों दरवाज़ा खोलूँगी। तो वो कहते हैं हाँ सही है, तुम अकेली ही जाओ। तो मेरी इस लिहाज से फिर जो है ना मैं रेडी हो रही हूँ और यहाँ पर खाना वगैरह खा चुके हैं और मैं ना कह रही हूँ कि सालन जो है ना अब ठंडा हो चुका है, तो इसको मैं जल्दी से फ्रिज में रख देती हूँ, ताकि पता नहीं कितना टाइम वहाँ पे लग जाएगा। तो सालन जो है ना वो फ्रिज में ही रख के चली जाती है। तो इसको रखते हैं फ्रिज में और चलते हैं जी डायरेक्ट उधर। और मैं सोच रही हूँ कि ये भी साथ ले जाऊँ क्योंकि वहाँ पर खा लूँगी, और ये मैंने रास्ते में ही खा जाना है, मुझे पता है अपना। तो चलते हैं जी, इस साइड वाला जो दरवाज़ा है ना यहाँ से ही चले जाते हैं, मतलब हवेली वाली साइड से निकल जाते हैं, क्योंकि दूसरी साइड से ना रास्ता लंबा हो जाएगा। अम्मी तो पहले ही आ चुकी हैं वहाँ पे। तो जी हम निकलते हैं और यहाँ पर जो है ना कितना अच्छा व्यू आ रहा है, इतनी ग्रीनरी, लेकिन अभी तो इतनी ज़्यादा नहीं है ग्रीनरी, क्योंकि फसलें जो है ना अभी गंदम की फसल जो है वो काश्त हुई है। और वहाँ पर मैंने जाना है सामने ही, मतलब बिल्कुल ही घर के नज़दीक है, ज़रा भी दूर नहीं है। तो लेकिन फिर भी मुझे अकेले जाते हुए ऐसे लग रहा था कोई देखेगा तो क्या बोलेगा। हालांकि अम्मी सामने थी, अम्मी ने जैसे ही दरवाज़ा मैंने खोला ना तो अम्मी को आवाज़ आ गई थी गेट खोलने की, तो अम्मी ने मुझे ना इशारा किया कि आवाज़ भी दी यहाँ आ जाओ। तो ये अम्मी ने थोड़ी सी रुई जो है ना वो निकाल लिया, मतलब कि इकट्ठी कर लिया।
और यहाँ अब खाल जो है ना इसका टपना है मैंने और काफ़ी बड़ा था, मैंने काफ़ी हिम्मत करके जो है ना इसको पार की है। दरियाई दरिया तो नहीं ना हो गया कि दरिया या समुंदर है जो पार किया या नहर है। खैर जी मेरे लिए तो ये नहर से कम नहीं था। तो यहाँ पर जो है ना अम्मी ने काफ़ी ज़्यादा जो है ना रुई इकट्ठी कर रही है और अम्मी से कह रही थी कि अम्मी थोड़ी सी इसमें से ना रुई निकलती है, ये रुई की फ़सल है कॉटन की, इस तरह से होती है, मैं आपको दिखाती हूँ इस तरह से। और इसमें कीड़े भी हैं, मैं देख रही हूँ। और चाबी जब मैं साथ ही ले आई हूँ क्योंकि जब वापस जाऊँगी तो ताला खोल जाऊँगी, खोल के चली जाऊँगी ना, इसलिए। और नानी अम्मा को क्या बन बुलाती फिर कि वो आएँ कुंडी लगाएँ और फिर जब मैं जाऊँगी तो कुंडी खोलेंगी, मैं चाबियाँ भी साथ ही ले आई। तो ये जी रुई हैं और इसको इस तरह से हमने इकट्ठा करना है। और मैं अम्मी को कह रही थी कि इतनी ज़्यादा तो है नहीं जो है मैं आ गई हूँ, ये तो जल्दी ख़त्म हो जाएगा। तो अम्मी कहते हैं हाँ एक वीक पहले जो है ना वो उन्होंने ली इकट्ठी कर ली थी यहाँ से, तो अब थोड़ी है। तो अम्मी कहते हैं कि मैंने सोचा कि साथ ही कर लेती हूँ ताकि ज़्यादा काम जो है ना वो ना बन जाए। तो मैं कह रही थी अच्छा। तो यहाँ पर जो है ना मुझे मतलब बचपन की याद ताज़ा हो गई। उस वक़्त तो हमारे ये जो होते थे ना पौधे रुई वाले, ये हमारे सरों से काफ़ी बड़े होते थे और हम लटक लटक के साथ जो है ना इकट्ठी करते थे। और अब जो है ये छोटे छोटे लग रहे हैं और इस तरह से ये इसके अंदर कीड़े हैं और मुझे अभी भी डर लग रहा है। मैं ना अम्मी कहते हैं, मैं कह रही हूँ कहाँ पे डालूँ, तो अम्मी कहते हैं कपड़े में डालो, दुपट्टे में डाल दो। तो मैं कह रही थी मैं कैसे दुपट्टे में डालूँ, वहाँ रख के आती हूँ। तो अम्मी कहते हैं बार बार रखती जाओगे, रखने चली जाओगी वहाँ से। मैंने कहा हाँ ये भी सही है, चलो अब जो कुछ भी करना है कुछ तो करना ही है ना। तो मुझे कीड़ों की वजह से डर लग रहा है, मैं कीड़ों की वजह से ना इनको दुपट्टे में नहीं रख रही। तो ये लीजिए मैंने आपको खेतों की भी सैर करवा दिया। अब तो आपको कैसा लग रहा है खेतों में आके मेरे साथ। अभी जो है ना वहाँ पर गन्ने की फसल है तो गन्ने भी तोड़ूंगी मैं जाते हुए और वो भी आपको दिखाऊंगी, क्योंकि मुझे जो है ना गन्ने बहुत ज़्यादा पसंद है। जब भी हम डेरे जाया करते थे ना अपने दादा अबू के पास, तो वो गन्ने हमें तोड़ के देते थे और मेरा तो दिल करता था कि वो ना मतलब ऊपर से वो पील ऑफ भी करके दें। तो ज़ाहिर है इतनी मौजें दादा भी करा सकते हैं और तो कोई नहीं करा सकता। तो मैंने थोड़ी सी रुई जो है ना वो इकट्ठी किया, मैंने कहा मेरे बस की बात नहीं है, मुझे कीड़ों से लग रहा है डर, तो मैं गन्ने लेने जा रही हूँ और उसके बाद मैं घर चली जाऊँगी। तो अम्मी यहाँ पर ही हैं और नानी अम्मा को भेज दूँगी। तो क्योंकि वैसे भी अब स्टूडेंट्स जो है ना वो तकरीबन आने ही वाले हैं, तकरीबन एक हो गया है। और जो है ना आज मौसम भी काफ़ी अजीब सा बना है और मुझे अकेले यहाँ पे जाते हुए ना ये जो गन्ने की फसल है यहाँ पे डर लग रहा था, क्योंकि एक जानवर होता है, कहते हैं कि वो डॉगी की तरह होता है, डॉग की तरह, उसको बोलते हैं गिद्दड़। तो गिद्दड़ जो होता है ना वो इसमें होता है, ये जो गन्ने की फसल होती है ना इसमें। तो मैंने बड़ी हिम्मत करके ना, कोई चीज़ मेरे पास नहीं थी, <laughs> गन्ने तोड़ लिए और गन्ने बिल्कुल ही बारीक बारीक है, मतलब कोई मोटे है ही नहीं, बिल्कुल ही बारीक है। और मैं ये जो होता है ना बन्ना बन्ना बन्नी सी होती है <laughs> फसलों की, जहाँ पे जो उनका एज होता है किनारा, वहाँ पर चल रही थी। और यहाँ पर आके जी धूप भी काफ़ी ज़्यादा निकल चुकी है और मैंने इनको ना धो के वाश करके रख लिया। और जब मैंने इनको खाया।
तो बिल्कुल ही शुगर फ्री थे, ज़रा भी मीठे नहीं थे, सारी मेहनत ज़ाया गई। तो यही था आज का छोटा सा Vlog, उम्मीद है कि आपको पसंद आएगा। मज़ीद वीडियोज़ के लिए इस वीडियो को Like और चैनल को Subscribe कर दे। मिलेंगे फिर, अल्लाह।